तो हिलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आई हो आप सब लोग ठीक होंगे तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगा कि अगर आपके फोन में भी अगर आप किसी की कोल आती है तो आपको पता नहीं चल पाता कि किसी की कोल आ रही है या नहीं आ रही है होता क्या अगर हम किस से बात करते हैं तो अगर किसी दूसरे की कोल आने लगती है तो हमें सिगनल मिलता कि किसी की कोल लग रही है तो हम उसका कोल को होड़ करके बात कर सकते हैं वरना अगर किसी से बात कर रहे होते हैं हम तो और दूसरे कोई कोल हमरे फोन पर कर रहा होता है तो हमें पता नहीं चल करना सबसे पहले आपको setting को open करना अपने फोन में जैसे ही आप setting को open करेंगे सबसे उपर जो आपको SIM card का in mobile data का option मिलेगा simply आपको उसी पर click कर देना है जैसे आप उस पर click करेंगे फिर आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर call setting का option आपको दिख जाएगा simply आपको किलिक कर देना जैसे ही अग्र आपके फोन में जाइंग आपके सेटिंग नहीं आ रहे हैं तो आपको एक तजी आपको एक तरीका। अजेसे आप यह तरीका जाना लीच Stevens & Cacam的 आप सब्सें नीचे नीचे यहां पर करना है … यहां तो नमबर दोनों select करने लेना है उसके बाद आपके सामने कुछ इस परकार का option खुलेगा और यहां पे आपके सामने कुछ loading लेगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पे जो option दिखा simply से call वेटिंग का simply इसको enable कर देना जैसे आप इसको enable कर दोगे simply से आपका सेटिंग successfully हो जाएगी अब क्या होगा अगर किसी से आप बात कर रहे होंगे phone पे उस समय अगर किसी की call आएगी तो आपको पता चल जाएगा कि यहां call आ रही है simply सेटिंग को आपको यहां से open करके रख लेना है simply से अब हम आपको बताएंगे दूसरा तरीका अगर य क्लिक करना जैसे आप 3 डोट पर क्लिक करोंगे यहां पर सेटिंग खुलके आ जाएगी simply सेटिंग पर क्लिक करेंगे और यहां सबसे नीचे carrier card setting का option दिख जाएगा simply इस पे click कर देना है और इसके बाद आपको फी additional setting पे click करना है आप फिर से वही option पे आजाएंगे जहां से अभी आपने किया था तो आपको क्या करना आपको जो यह option दिख रहा है simply से call waiting का तो इसको enable करके रखना है तभी अगर आप किसी से बात करेंगे उससे समय अगर किसी के call आएगी तो आपको signal मिल जाएगा आपको पता चल जाएगा कि किसी के call लग रही है तो फिर आप ऐसे उसकी call card के बात कर सकते हैं तो I hope आपको information अच्छी लगी हो अगर information अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीज़े चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तब तक के लिए हम मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में